नमस्कार, मैं कंचन MNS NEWS LIVE में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आइए देखते हैं देश की दशा और दिशा। जी हाँ, हम चर्चा करने वाले देश के हाल और समाचार पर। देखते हैं क्या चल रहा है। सांसदों को मिलने वाले वेतन भत्तों को जानकर फट जाएंगी आंखें। सेना में भर्ती के लिए केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना को लेकर मचा बवाल थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। तीसरे दिन भी बिहार, यूपी, राजस्थान समेत कई राज्यों में लोगों ने हिंसक प्रदर्शन करते हुए ट्रेनों और गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया। आखिर युवाओं को इस हिंसक प्रदर्शन की क्या वजह है? इस स्कीम के तहत भर्ती होने वाले युवा कर्मचारियों का वेतन भी तीस हजार से ज्यादा होता है। ऐसे में चार साल के कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती होने वाले युवा सैनिकों का वेतन इनसे भी कम क्यों? यही सरकार पहले ही सांसदों पर जरूरत से ज्यादा खर्च करती है, फिर उन्हें तमाम सुविधाएं देने की जरूरत क्या है? ऐसे दिमाग में पहला सवाल यही उठता है कि आखिर एक सांसद को क्या-क्या सुविधाएं मिलती है। तो आइए हम आपको बताते हैं कि एक सांसद, पूर्व सांसद पर कितना खर्च करती है सरकार। एक रिपोर्ट के अनुसार सरकार एक सांसद पर हर माह कम से कम ढाई लाख रुपए खर्च करती है। एक सांसद को हर माह फिलहाल पचास रुपए वेतन के रूप पचास हजार रुपए वेतन के रूप में दिए जाते हैं। वेतन के अलावा हर सांसद को संसदीय क्षेत्र भत्ता के रूप में पैंतालीस हजार रुपए दिए जाते हैं। इसके अलावा पैंतालीस हजार रुपए ऑफिस खर्च के रूप में मिलते हैं, जिसमें से तीस हजार रुपए सहायक और पंद्रह हजार रुपए स्टेशनरी खर्च के लिए। संसद सत्र के दौरान दो हजार रुपए रोजाना भत्ते के रूप में हर सांसद को मिलते हैं। सरकारी खर्चे पर एक सांसद पत्नी या सहायक के साथ साल भर में चौंतीस हवाई हवाई यात्राएं कर सकता है, जबकि ट्रेन के लिए सीमा असीमित है, वो भी फर्स्ट क्लास कोच में। दिल्ली के पौश इलाके में हर सांसद को बंगले या फ्लैट की सुविधा। सांसद और उनके आश्रितों के लिए किसी भी सरकारी अस्पताल में पूरी तरह मुफ्त इलाज। प्राइवेट अस्पतालों में भी इलाज के दौरान कुछ चीजों को छोड़कर बाकी का भुगतान सरकारी खर्चे से। वाहन खरीदने के लिए चालीस लाख तक बिना ब्याज का लोन। घर में इस्तेमाल करने के लिए तीन टेलीफोन लाइनें जिन पर हर साल पचास हजार कॉल मुफ्त। सालाना पचास हजार यूनिट बिजली मुफ्त। फालतू होने पर रियायती दरों पर बिजली की सुविधा। साल में एक बार घर में फर्नीचर के लिए पचहत्तर हजार रुपए। घर में सालाना चालीस हजार लीटर पानी मुफ्त। कंप्यूटर खरीदने के लिए सालाना दो लाख रुपए की सरकारी मदद। वेतन पर किसी तरह का टैक्स न देने की छूट। मासिक पेंशन के रूप में हर माह दो बीस हजार रुपए। पाँच साल पूरे पूरे होने पर पंद्रह सौ रुपए अतिरिक्त मिलेंगे। सांसदों को डबल पेंशन लेने का भी हक। मसलन पहले विधायक रहे तो उनकी पेंशन और सांसद रहने की पेंशन, पत्नी आश्रित को फैमिली पेंशन, पूर्व सांसद की मृत्यु होने पर पति या पत्नी की आजीवन आदि पेंशन, पूर्व सांसद को फ्री में एसी फर्स्ट क्लास में असीमित यात्राओं की छूट, सहायक या पत्नी साथ होने पर सेकंड क्लास में यात्रा की छूट। इसके चलते देश भर में अग्निपथ का योजना का विरोध किया जा रहा है।
देखा दोस्तों, किस तरह एक सांसद, पूर्व सांसद, विधायकों पर सरकार खर्च करती है पैसा, जिनसे जो पैसा उन पर खर्च किया जाता है वो एक आम आदमी की जिंदगी के साल भर का खर्चा होता है, जो इन सांसदों पर महीनों भर में खर्चा कर दिया जाता है। उनकी पेंशन, उनको जो सुविधाएं मिलती है वह एक आदमी के लिए साल भर का खर्चा होता है, जो उन पर महीने भर में लुटा दिया जाता है। आज की खबरों को यहीं विराम देते हैं। कल फिर मिलेंगे इसी समय इसी जगह। देखते रहिए MNS NEWS LIVE, क्योंकि सच जरूरी है। नमस्कार।